धन वैभव और प्रसन्नता के प्रतीक माने जाने वाले शुक्रदेव, इन्हीं शुक्रदेव का गोचर परिवर्तन हो गया है ठीक आपके पंचम भाव पर 18 सितंबर से लेकर के 13 अक्टूबर तक। देखा जाए तो मिथुन राशि के योग कारक ग्रह बनते हैं शुक्राचार्य और इस स्थिति पर आकर के अपने मूल त्रिकोण राशि पर उपस्थित रहेंगे। अब इनका मूल त्रिकोण राशि पर होना कौन से शुभ परिणामों को प्रदान करेगा, कैसे खुशियों का पल हमें प्राप्त होगा, आज सिर्फ और सिर्फ उसी बात को हम समझने वाले हैं। क्योंकि अभी-अभी ये केतु के कैद से मुक्त हुए हैं। इसके पहले का जो गोचर था केतु के संग विराजमान थे, साथ ही साथ यहाँ पर शुक्रदेव नीच के भी हो गए थे। अब ये अपने मूल त्रिकोण राशि पर आएंगे, जहां पर स्वतंत्रता महसूस करते हुए एक विशेष शुभ अवसर भी आपके जीवन पर लक्षित करा जाते हैं। कौन-कौन से शुभ कार्य होंगे हम अब समझते हैं, ध्यान दीजिएगा। ये आपके पंचम भाव के स्वामी हैं सदैव के लिए और आज पंचम भाव पर उपस्थित हैं, जो लगभग लगभग एक साल का के बाद इनका आगमन होता है। अब इस स्थिति पर पंचम भाव से रिलेटेड सारे पॉजिटिव इवेंट आपके जीवन पर घटित होंगे। सबसे पहला होगा पंचम भाव मानसिक शांति का होता है। पंचम भाव ही वो स्थान है जो हमारे डिसीजन का होता है। यदि किसी कारण से हमने पूर्व में कोई गलत डिसीजन ले भी लिया है तो यहाँ पर शुक्रदेव एक ऐसे स्थान पर है जहां पर उनको स्वतंत्रता प्राप्त है उस डिसीजन को पूर्ण करने का। पंचम भाव ही वो स्थान हो गया जो आपके शेयर मार्केट में इस समय पर धन की वृद्धि करा सकता है। पैसा आपने कहीं पर लगाया हुआ है, उससे संबंधित पैसे की वृद्धि यहां पर हो सकती है, क्योंकि धन का दूसरा नाम हम शुक्र को इसी वीनस को मानते हैं। यही पंचम भाव है हमारे प्रेम संबंधों का, इसलिए शुक्र स्वयं की राशि पर है। प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी या फिर आप के दाम्पत्य जीवन में एक नए उम्मीद, नए किरण की यहाँ पर प्राप्ति होती है। शुक्र का प्रेम स्थान पर होना प्रेमी बनाता है, अर्थात इस समय पर काफी महत्वपूर्ण योग रहेगा जहां पर हम अपने जीवन साथी, जीवन संगिनी के संग मिल करके अपने जीवन को उन्नति से प्रदान करा सकते हैं। जब पंचम भाव यहाँ पर अनुकूल होता है तो यही स्थान आपके शिक्षा, आपके एजुकेशन का होता है। तो जो लोग शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं तो शुक्र शिक्षा के स्वामी शिक्षा भाव पर हैं, अर्थात एक नए शिक्षा, नए ज्ञान की यहाँ पर वृद्धि होती है। क्योंकि शुक्र का संबंध पैसों से है और ये शिक्षा के भाव पर है, इसलिए पैसों को लेकर के भी इस समय पर हमारा नॉलेज बढ़ने वाला है, हमारा ज्ञान बढ़ेगा। भाई कहाँ से हमको पैसे आने हैं, किस प्रकार से आने हैं, मैं अपने पैसों को कैसे नियंत्रित करूं, अर्थात शुक्र का संबंध यहाँ से बनता है, पंचम भाव से बनता है, तब ये स्थिति कायम होती है। क्योंकि यही वो स्थान है जो आपके प्रारब्धों का भी प्रतिफल दिलाता है। शुक्र को कहा गया है सबसे सौंदर्य ग्रह, और यही शुक्र के पास एक ऐसी विद्या है जो मृत संजीवनी विद्या इसी शुक्राचार्य के पास मौजूद है, जिन्होंने भगवान शिव की कठोर तपस्या करके मृत संजीवनी विद्या को प्राप्त किया था। अर्थात पंचम भाव पर है, कोई भी प्रकार के यदि मानसिक अशांति है तो हमारे जीवन में अब खुशियों का पल प्रारंभ होने वाला है, आप ऐसा मान सकते हैं। और खुशियों का दूसरा नाम ही ये शुक्र, ये वीनस को कहा गया है।
अब बात यहाँ समाप्त नहीं होती। शुक्राचार्य के पास एक दृष्टि होती है, वो है इनकी सप्तम दृष्टि। ये बहुत अधिक महत्वपूर्ण होती है। आपने सुना होगा कि सभी ग्रहों के पास इनकी सप्तम दृष्टि सबसे महत्वपूर्ण होती है, लेकिन भाई शुक्राचार्य की दृष्टि क्यों महत्वपूर्ण है? जो आपके सीधे इनकम के भाव पर पड़ रही है। तो क्या ऐसा काम कार्य है जो हमारा सिद्ध होगा, उसको जानने से पहले आप समझिएगा कि इनके एक दृष्टि के महत्व को। जब बामन रूपधारी भगवान नारायण राजा बलि के दरबार पर गए थे, राजा बलि के द्वार पर गए थे, तब बलि से तीन पग पृथ्वी मांगा था और उसी समय जब संकल्प के पात्र से राजा बलि ने जल का, जल से संकल्प करना चाहा, तभी यही शुक्राचार्य राजा बलि को रोकने लगे। जब बलि नहीं माने तब उसी जो संकल्प पात्र के बीच में अपनी आंख को लगा लेते हैं ताकि वहां से जल निकलना बंद हो जाए और यह संकल्प खंडित हो जाए। तभी भगवान नारायण जो वामन रूपधारी थे एक नोक लेते हैं और इनके आंखों में चुभा देते हैं, जिसके माध्यम से इनके एक आंख नहीं रहे। और तभी से भगवान नारायण ने इनको वरदान भी दिया कि तुम्हारे एक दृष्टि रहेंगी, लेकिन इतनी महत्वपूर्ण रहेगी कि जिस स्थान पर यह दृष्टि पड़ जाएगी वो स्थान पवित्र हो जाएगी। अर्थात इसी प्रकार से इनकी जो सातवीं दृष्टि है सीधे इनकम के भाव पर जा रही है, ग्यारहवें नंबर पर जा रही है, ग्यारहवें भाव पर जा रही है। अब इस हिसाब से कोई इच्छाओं की पूर्ति यहाँ पर निकल के आती है, कोई बड़ा धन लाभ का अवसर माना जाता है, क्योंकि एकादश भाव लाभ का हो गया और शुक्र को स्वयं धन कहा गया है। इस कारण से कोई बड़े धन लाभ का अवसर ये शुक्र निकाल करके दे पाते हैं। चूंकि एकादश भाव हो गया हमारे सामाजिक कार्यों का, आप इस समय पर समाज से जुड़ पाते हैं, लोगों के बीच आपका आना जाना बढ़ता है, जिसके माध्यम से भी आपके धन की प्रसन्नता, धन की उपलब्धता आप वहां से करा पाते हैं। चूंकि एकादश भाव जहां पर इनकी दृष्टि है वो आपके भाई बहनों का है, बड़े भाई बहनों का है, उनके लिए भी या उनके साथ भी अपने संबंध, संबंध मधुर रख करके एक आर्थिक लाभ को आप प्राप्त करा सकते हैं। अब इन्हीं शुक्राचार्य के पास एक घर और है और वो घर है द्वादश भाव, जो मिथुन राशि से ठीक बारहवें घर पर जहां पर दो नंबर लिखा है, ये स्थान है खर्चे का स्थान है। और शुक्र जब खर्चे भाव के स्वामी पंचम पे आए हैं तो इस समय पर आपके संतान के लिए जो आवश्यक कार्य है उस पर आप खर्चे कर सकते हैं। इस समय पर आपके माइंड में चूंकि बारहवां घर बदलाव का होता है, सबसे ज्यादा रहेगा कि मैं अपने जीवन पे इस समय पर बदलाव कर पाऊं, और चूंकि शुक्र अच्छे कंडीशन पे है वो बदलाव भी इस समय पर हो पाता है, चाहे स्थान का बदलाव करना हो या फिर अपने कर्म क्षेत्र का बदलाव करना हो, वो बदलाव भी यहाँ पर निकल के आता है। और चूंकि शुक्राचार्य धन के स्वामी हैं, धन के कारक हैं, इस कारण से उस बदलाव के माध्यम से मुझे धन की भी प्राप्ति होती है या फिर कोई ट्रांसफर का योग भी यहाँ पर बन सकता है।
ये बारहवें घर के स्वामी हैं, अर्थात कोई इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधी भी आप काम करते हैं, कोई विदेशों से जुड़ा हुआ काम करते हैं या विदेश में रहते हैं, तो भाई ये बारहवें घर के ही मालिक हैं जो पंचम भाव पर आए हैं, त्रिकोण भाव पर आए हैं, अर्थात वहां से जुड़े हुए भी पॉजिटिव घटनाएं घटित होती हैं जो जीवन में एक नए सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह करेगा। अर्थात शुक्र का यह गोचर एक खुशियों का पल देने वाला है जिसका उपयोग करके हम लाभान्वित हो सकते हैं। अब प्रश्न उठता है कि कैसे इस शुक्र को और ज़्यादा एनर्जिक बनाया जाए, कैसे इससे अधिक लाभ लिया जाए। ध्यान दीजिएगा, जो हमारे घर में जो हमारी श्रीमती जी हैं वो साक्षात शुक्र हैं, अर्थात स्त्रियों में शुक्र को माना गया है, इसलिए उनके साथ प्रेम अपना बहुत अच्छा बना करके रखें। कोशिश कीजिए कि किसी भी कारण से उनके आंखों में आंसू ना आने पाए। यदि घर की स्त्रियों के आंखों में आंसू रहता है उस घर में कभी भी धन की बरकत नहीं होती, ऐसा आपने सुना होगा और इसी कारण से इसका संबंध होता है इस शुक्रदेव से। अर्थात दाम्पत्य जीवन में मधुरता रखिए। यदि आप स्त्री हैं तो भी ये कोशिश कीजिए कि किसी कारण से भी अपने पति को आप परेशान न करें। उनको जितना अधिक आप प्रसन्न रख पाएंगे, अर्थात वो प्रसन्न हुए, उनका वीनस स्ट्रांग हुआ और वो धन की प्राप्ति कराएं। जब वो राजा बनेंगे तो आप भी तो भाई उसी राजा की रानी बनेंगी। इस हिसाब से ये शुक्र का प्रभाव एक पॉजिटिव प्रभाव को लेकर के आता है। अब कैसे इस समय पर हम इस शुक्र को एनर्जी कर जाएं, इसके लिए दूसरा उपाय समझिएगा। पंचम भाव है हमारे एजुकेशन का और शुक्र है पैसा। कोशिश कीजिए कि इस समय पर पैसों से जुड़े हुए जो एजुकेशन है, जो ज्ञान है, वो आप ले पाते हैं यदि, तो ये शुक्र आपके लिए मजबूत होता है। मात्र एक पैसों से जुड़े हुए कोई पुस्तक है, कई पुस्तकें आपको मिल जाएंगी, उसका आप पाठ कर सकते हैं। कई वीडियो ऐसे हैं जो पैसों को लेकर के, पैसों के मैनेजमेंट को लेकर के सिखाते हैं, उसका आप सिर्फ नॉलेज लेना, मतलब आप कहाँ इन्वॉल्व हो गए पंचम भाव पर, और इस समय पर शुक्र पंचम भाव पर ही स्थित रहेंगे, इसलिए पैसों का नॉलेज यहाँ अच्छा हो गया। जो संतान चाहते हैं तो संतान संबंधी कार्य के लिए भी यहाँ पर एक अनुकूल उस परिस्थिति उत्पन्न होती है। यदि आपके पैसे शेयर मार्केट में लगे हैं तो उनका समझ लेना या उनके पोर्टफोलियो को देखना या फिर उससे संबंधित कोई काम करना भी आपके शुक्र को यहाँ मजबूत करता है। कहने का तात्पर्य सिर्फ इतना है, शुक्र को जब मजबूती करना हो तो जहां पर यह स्थित है उस भाव से संबंधित इवेंट या उस उस भाव से संबंधित कार्य यदि हम करते हैं तो ये शुक्र हमारा मजबूत होता है। शुक्र का दूसरा नाम ही वैभव है, आनंद है, विलासिता है और खूब सारा पैसा इसी शुक्र के पास समाहित होता है। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। और हाँ, यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ जय श्री राम।